So Hello and Welcome हो गया आप सभी लोग का मेरे इस नए वाले वीडियो में तो गाइस आज किस वाली वीडियो में हम दूबार से खेलने जा रहे हैं Fake Pixel Sky Block Server तो गाइस जैसे कि आप सभी लोग को याद होगा पिछले वाले वीडियो में मैंने आप सभी लोग को बता है तो गाइस आज किस वाली वीडियो में मैं आप सभी लोग को बताऊंगा कि Floor 7 में जो है सबसे ज़्यादा अच्छा आर्मर कौन सा है और सबसे Best Sword कौन सी है और क्या मेज के लिए Best है क्या Archer के लिए Best है कौन सा आर्मर हमें Archer के लिए उस करना चाहिए और Buzzer के लिए उस करना चाहिए मेज के लिए तो गाइस वीडियो को शुरू से इन तक जरूर से देखना वीडियो में आने वाले बहुत मजा तो चलो गाइस अभी वीडियो को शुरू करते वीडियो शुरू करने से पहले जिसने अब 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 तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फटाफर से सब्सक्राइब कर दो एंड गाइस हमें जो बहती जल्दी 3K भी रीच करने तो फटाफर से सब्सक्राइब कर दो एंड इस वाली वीडियो पर इस वाली वीडियो पर मैं रखूंगा 100 लाइक काई मैं देखते कितने जल्दी आप जो कम्प्लिट कर आपाते हो तो चलो गाइस अभी वीडियो को शुरू करते है तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कुछ न्यू क्या बोलते हैं आर्मर्स के बारे में जो की डेंज चेश्ट से ड्रॉप होता है अंडो किस तरह से बनता है मैं आपको भी दिखा देता हूँ नो गाइस यह आपर आपको दिखा देता हूँ पहले तो रुख जाओ गाइस यह देख सकते हो विदार आर्मर्स क्या बोलते हमको मिलता है देखने को चेस्ट में यानि क्या आप विदर लेगिंस and विदर बूट्स या ए सिर्फ लेकिन गाइज अभी तक विदर चेस्ट प्लेट नहीं आईए तो गाइज विदर बूट्स से and विदर हेलमेट से and guys विदर आर्मर यानि कि भाई पूरा कप पूरा विदर आर्मर से आप जोए कुछ में बना सकते हो है कि necrons armor हो गया and guys strong armor भी बना सकते हो लेकिन guys अभी बोलों कि भाई buzzer के लिए necrons best है या फिर strong best है तो guys buzzer के लिए necrons best and guys mage players mage players के लिए strong armor best है क्योंकि आप सब लोग को पता है strong armor जो सबसे ज़्यादा mana and health बड़ा देता है लेकिन defense में आपको अगर चाहिए defense में armor चाहिए तो आप जो necrons armor उसकर सकते हो जो की बहुत ही बढ़िया है तो चलो guys अभी मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से जो आपका necrons armor craft होता है and strong armor craft होता है तो guys सबसे पहले आपको जो यहाँ से एक wither boots खरीद लेना है wither boots मैं आपको एक खरीद के दिखाई देता हूँ चलो तो guys यहाँ पर आप देख सकते हो मैं 30 million d withdraw कर लेता हूँ and यह आहा से एक buy कर लेता हूँ रुख जाओ तो guys यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने wither boots खरीद ले and guys यहाँ पर आपको क्या करना होता है मैं आपको strong बना के दिखाता हूँ क्योंकि मैं तो एक match player हूँ तो फड़ा फड़ से आपको combat में आ जाना and guys यहाँ पर catacombs आपको नजर आ जाएंगे इसके ओपर click करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे यह दिख जाएंगे यह देखो laser eyes से आपका strong बनेगा and इससे guys इससे जो इस handle से आपका जो नेक्रोंस बनेगा तो फड़ा फड़ से में जो आईगेस इसे 8 बाई करने पड़ेंगे तो 8 के कितने होते में देख लेता हूँ तो guys 16 million lol what the heck 16 million में मैंने यह एक boots बनाया बाई क्या ही बताऊ मैं तो guys यहाँ पर आप देख सकते हो strong boots जो यहाँ पर बन चुके and यह guys literally यह जो बहुत ही बड़िया बूर से mage weapon and guys mage weapon में mage weapon में आपको सबसे best weapon है hyperion लेकिन guys अगर आपके पास hyperion है and scroll नहीं है तो guys वो जो एक wooden sword से भी खराब sword है यह देखो मेरे पास hyperion है लेकिन इसके अंदर scroll नहीं है तो एक wooden sword से भी खराब sword लगती है जो कि बहुत ही waste है बाई अगर जब तक आपको scroll नहीं मिलेगा तब तक hyperion एक दम बेकार सी है and guys hyperion बहुत सारे बंदे बोलते बजर के लिए best है लेकिन नहीं guys buzzer के लिए hyperion best नहीं है hyperion जो ही एक mage weapon है जो कि best mage weapon कहता है बहुत बढ़िया है and इसके साथ I guess wall carry आती है इसका updated version जो कि मुझे उतना पता नहीं शायद से वह भी जो ही एक mage weapon है तो चलो guys अभी चलते वापस है हमारे island में तो guys आज के इस वाली वीडियो में इतना है I hope आप सभी लोग को यह वाली वीडियो अच्छी लगे होगी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like channel को subscribe और अपना प्यार सग्या में टाइक comment कर देना तो मिलते आपको अगली next वीडियो में तब तक के लिए bye bye